वाराणसी के जिला न्यायाधीश ने श्रृंगार गौरी ज्ञानवापी मामले में हिंदू पक्ष द्वारा ज्ञानवापी परिसर में अधिवक्ता कमिश्नर के सर्वे के दौरान मिले कथित शिवलिंग की वैज्ञानिक जांच कराने वाली अर्जी को खारिज कर दिया है। कोर्ट ने अपने ऑब्जर्वेशन में कहा कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा निर्देशित किया गया था कि अधिवक्ता कमिश्नर की कार्रवाई के दौरान जो कथित शिवलिंग पाया गया है उसे सुरक्षित रखा जाए। ऐसी स्थिति में यदि कार्बन डेटिंग तकनीक या ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार का प्रयोग करने पर उक्त कथित शिवलिंग को अगर क्षति पहुंचती है तो यह सर्वोच्च न्यायालय के आदेश का उल्लंघन होगा। इसके अतिरिक्त ऐसा होने पर आम जनता की धार्मिक भावनाओं को भी चोट पहुंच सकती है। प्रार्थना पत्र को निरस्त करते हुए जिला जज ने यह भी कहा कि अधिवक्ता कमिश्नर की कार्रवाई के दौरान पाए गए शिवलिंग की आयु, प्रकृति और संरक्षण का निर्धारण करने के लिए भारतीय पुरातत्व सर्वे को निर्देश दिया जाना उचित नहीं होगा और ऐसा करने से इस वाद में न्यायपूर्ण समाधान की कोई संभावना प्रतीत नहीं होती है। ज्ञानवापी परिसर में मिले कथित शिवलिंग की कार्बन डेटिंग कराने के विरोध में हिंदू पक्ष दो भागों में बट गया है। मुकदमे की मुख्य वादिनी राखी सिंह कार्बन डेटिंग के विरोध में हैं, तो वहीं चार महिलाएं कथित शिवलिंग के कार्बन डेटिंग को लेकर आगे बढ़ना चाहती हैं। बता दें कि कोर्ट से ज्ञानवापी मस्जिद के वजू खाने में मिले कथित शिवलिंग की भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण से वैज्ञानिक पद्धति से जांच कराने की मांग की गई थी, जिस पर अदालत ने आज अपना ऑर्डर सुनाया है।